News room live sponsored by Chandragupta academy, top floor, Rama Govind palace, Rewa. नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आपका स्वागत है। प्रदेश की चार बड़ी खबरों के साथ हाजिर हुए हैं। पहली बड़ी खबर की बात करते हैं। आज Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की और इस दौरान प्रदेश के मुद्दों पर उन्होंने पीएम मोदी से चर्चा की। इस दौरान उन्होंने तमाम स्थितियां बताई प्रदेश की, वो किस तरह के योजनाएं चलाई जा रही हैं, क्या रिस्पांस मिल रहा है, सारी चीज़ों पर चर्चा हुई। तो आ, चर्चा के बाद इस पूरी मीटिंग की जानकारी सीएम शिवराज सिंह चौहान ने दी। उन्होंने ट्वीट करके बताया कि इस बार हम 20 लाख मीट्रिक टन गेहूं और निर्यात कर सकते हैं। केंद्र और राज्य दोनों मिलकर रोजगार के अवसर बढ़ाएंगे और इस पर पीएम मोदी से बात हुई है। जनवरी में इन्वेस्टर समिट होगी। सात आठ जनवरी को इन्वेस्टर समिट करने की बात कही गई है और मई में Madhya Pradesh में स्टार्टअप की पॉलिसी लॉन्च की जाएगी और इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वर्चुअली जुड़ेंगे। तो कई चीज़ों पर चर्चा हुई है, रोज़गार बढ़ाने की और जिस तरीके से रोज़गार दिवस मनाया जाता है इस मुद्दे पर भी चर्चा हुई है। इन्वेस्टर्स मीट किस दिन आयोजित किया जाएगा उस पर चर्चा हुई है और पीएम मोदी भी इसमें वर्चुअली जुड़ेंगे। वर्चुअली जुड़ने की बात उन्होंने कही है। स्टार्टअप की पॉलिसी लॉन्च की जाएगी जिस पे पीएम मोदी भी शामिल होंगे। तो आज मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की मुलाकात पीएम मोदी से हुई, जो पूरे दिन आज चर्चा का विषय बना रहा। बढ़ते हैं दूसरी बड़ी खबर की ओर। Madhya Pradesh की सियासत में फिर से दल बदल की चर्चाएं शुरू हो गई हैं। दरअसल ये चर्चा तब शुरू हुई जब शिवराज सरकार में मंत्री भूपेंद्र सिंह ने ये दावा किया कि कांग्रेस के कई विधायक उनके संपर्क में हैं और इसी दावे के पलटवार में कमलनाथ ने आज एक बड़ा बयान किया, एक बड़ा दा, बड़ा दावा किया कि बीजेपी के कई विधायक उनके संपर्क में हैं, जिससे Madhya Pradesh की सियासत गर्मा गई है और ये दल बदल की चर्चाएं फिर से शुरू हो गई हैं। कांग्रेस के अध्यक्ष और पूर्व सीएम कमलनाथ ने ये दावा किया है कि भाजपा के विधायक मेरे संपर्क में हैं। ये बात उन्होंने शिवराज सरकार में मंत्री भूपेंद्र सिंह के बयान के पलटवार में कही है और इस पूरे बयान से कहीं ना कहीं बीजेपी सकते में आ सकती है कि अगर उनके विधायक कमलनाथ के संपर्क में है। अब इस पर भी पलटवार हुआ है, कमलनाथ के दावे पर भी पलटवार हुआ है। प्रदेश मंत्री रजनीश अग्रवाल ने कहा कि 2020 में जब Madhya Pradesh में सत्ता परिवर्तन हुआ था तब भी कमलनाथ ने इस तरीके के बहुत दावे किए थे, लेकिन उसके बावजूद शपथ लिए हुए विधायक और मंत्रियों ने कांग्रेस का दामन छोड़ा और भाजपा के साथ आ गए। कमलनाथ के दावों में कोई दम नहीं है, कहीं ऐसा ना हो कि कमलनाथ यह दावे करते रह जाएं और कांग्रेस के नेता विधायक जो भारत माता में विश्वास करते हैं वो भाजपा का दामन थाम ले। तो कमलनाथ के दावे पर फिर से पलटवार किया गया है, फिर से कांग्रेस पर निशाना साधा गया है। अब इन दावों में कितनी सच्चाई है ये तो आने वाला समय ही बताएगा, लेकिन Madhya Pradesh की सियासत का Madhya Pradesh का सियासी पारा इससे चढ़ जाता है जब इस तरह के दावे, दल बदल के दावे किए जाते हैं। बढ़ते हैं तीसरी बड़ी खबर की ओर। Madhya Pradesh में इन दिनों एक बड़ी बीमारी या नई बीमारी फैली हुई है। इस बीमारी का नाम है स्क्रब टाइफस और इसका अलर्ट Madhya Pradesh में जारी कर दिया गया है। बता दें कि कोरोना के बाद चूहों के शरीर में रेंगने वाले छोटे कीड़ों के काटने से फैलने वाली स्क्रब टाइफस बीमारी का खतरा बढ़ गया है। दो सालों में Madhya Pradesh के करीब 14 जिलों में इस बीमारी के 112 मरीज मिलने के बाद अब स्वास्थ्य विभाग ने छह जिलों में अलर्ट जारी किया गया है। पिछले साल इस बीमारी से तीन छोटे बच्चों की मौत भी हुई थी और अगले दो महीनों में इसके मरीजों की संख्या बढ़ने की भी आशंका जताई गई है और इसके एहतियात के तहत पन्ना, सतना, जबलपुर, रायसेन, कटनी, दमोह और नरसिंहपुर सहित करीब चौदह जिलों में विशेष सावधानी बरतने के निर्देश दिए हैं। US Centre for Disease Control CDC के अनुसार स्क्रब टाइफस बीमारी ओरिएंटिया एक बैक्टीरिया है जिसके कारण फैलती है। लोगों में यह संक्रमित चिगर्स के काटने से होती है। बुश टाइफस के नाम से भी इस बीमारी को जाना जाता है और यह एक वेक्टर जनित बीमारी है। यह समय के साथ central nervous system, cardiovascular system, गुर्दे, सांस से जुड़ी तमाम चीज़ों को प्रभावित करते हैं और कई मामलों में मल्टी ऑर्गन फेलियर से रोगी की मौत भी हो सकती है। तो खतरनाक है ये और Madhya Pradesh में इसके इसका अलर्ट जारी किया गया है। चिकनगुनिया जैसे मिलते जुलते इसके लक्षण हैं और अलर्ट के बाद सावधानी बरतना बेहद ज़रूरी है। बढ़ते हैं चौथी और आखिरी खबर की ओर। सतना जिले के जवान की शहादत की खबर सुनने के बाद पूरे गृहग्राम में मातम छाया हुआ है। जम्मू कश्मीर के सुंजवा में फिदायीन हमले में शहीद हुए सतना के लाल शंकर प्रसाद पटेल का पार्थिव शरीर आज देर शाम, देर रात या फिर कल सुबह तक उनके गृहग्राम नौगांव पहुंच जाएगा। बहादुर सपूत के अंतिम दर्शन के लिए लोग इंतजार कर रहे हैं। अमर शहीद के पार्थिव शरीर पर सतना जिले की सीमा शुरू होते ही पुष्प वर्षा शुरू कर दी जाएगी। प्रशासनिक तौर पर जानकारी दी गई है कि सीआईएसएफ के एएसआई अमर शहीद शंकर प्रसाद पटेल का पार्थिव शरीर विशेष विमान से उनके गृहग्राम पहुंचेगा। दिल्ली एयरपोर्ट से जबलपुर के लिए रवाना किया जाएगा और विशेष विमान से उनके गृहग्राम आज देर रात या फिर कल शाम या दोपहर तक उनका पार्थिव शरीर पहुंचने वाला है। सैन्य सम्मान के साथ उनको अंतिम विदाई दी जाएगी। कई लोगों को गर्व है कि देश की रक्षा के लिए वह शहीद हो गए और साथ ही साथ आंखें नम भी हैं उन तमाम लोगों की अपने क्षेत्र के, अपने ज़िले के सपूत वीर जवान को खोने का घर में मातम पसरा हुआ है। लोगों की आंखें नम हैं, गमगीन है पूरा माहौल, लेकिन इस बीच एक गर्व भी कि देश की रक्षा के लिए शहीद हो गए हैं सतना ज़िले के वीर सपूत शंकर प्रसाद पटेल। उनका पार्थिव शरीर संभावना है कि कल तक गृहग्राम पहुंच जाएगा। आज की चार बड़ी खबरें, तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Vindhya टाइम्स। बहुत बहुत धन्यवाद।
News room live sponsored by Chandragupta academy, top floor, Rama Govind palace, Rewa.